हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं पोएट्री का पार्ट लेकर आया हूँ और मैं आपको फिर से बता दूँ कि प्रोज आपके पिछले वीडियो में समाप्त हो चुका था और सारा ऑब्जेक्टिव जो इम्पोर्टेंस थे, इम्पोर्टेंट थे उसको हम कर चुके हैं और मैं आज फिर पोएट, पोएट्री में चल रहे हैं, तो देखते हैं। तो यहाँ है पहला chapter, sweetest love I do not goe. What, यहाँ sweetest love I do not goe John Donne, John Donne द्वारा लिखा गया है। और मैं आपको याद दिला दूं कि जॉन डॉन को मेटाफिजिकल पोएट भी कहा जाता है और साथ-साथ मॉडर्न, मॉडर्न पोएट भी कहा जाता है। तो यहाँ देखेंगे, who is the poet of sweetest love I do not goe, तो John Donne. John Donne, John Donne was born in 1572। John Donne का जन्म कब हुआ था? तो 1572 ईस्वी में। John Donne died in 1631। John Donne की मृत्यु 1631 ईस्वी में हुई थी। John Donne was the pioneer of a new kind of lyrical and aesthetical verse called metaphysical. हम यह बात पहले भी बताए हैं कि जॉन डन को मेटाफिजिकल पोएट भी कहते हैं। The poet intends to go on a longer journey than, कवि इस कविता में जॉन डन इरादा बनाते हैं एक लंबी जर्नी तय करना है, किन से दूरी? सूरज से, सन से भी दूरी जर्नी है, तो यहाँ सन हो जाएगा। मैंस पावर इज वीक, यानी कि फीबल, वीक या फीबल इस कविता में कहा गया है। कभी कहते हैं मैंस पावर इज वीक या फीबल हम बोल सकते हैं। Whom the poet love so intensely that he wants to come back soon. कवि को किससे बहुत प्रेम था जिसकी वजह से वह तुरंत लौटना चाहते थे? तो बिलव्ड, अपने प्रेम का प्रिया से। चलिए आगे हम देखते हैं, अगला क्वेश्चन है सॉन्ग ऑफ माई, अगला चैप्टर है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ जो है वो <clears throat> वाल्ट व्हिटमैन द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ देखिए, who is the poet of song of myself, तो वाल्ट व्हिटमैन। एक बात मैं और बता दूं, याद रखेंगे कि वाल्ट व्हिटमैन को पीपुल्स पोएट कहा जाता है। ध्यान देंगे बच्चों, वाल्ट व्हिटमैन को पीपुल्स पोएट भी कहा जाता है। तो यहाँ देखेंगे, who is the poet of song of myself, Walt Whitman. Walt Whitman was born in, Walt Whitman का जन्म कब हुआ था? तो 1819 में, 1819 में हुआ था। Walt Whitman died in, Walt Whitman की मृत्यु अठारह सौ बिरानवे, 1892 में हुआ था। लीव्स ऑफ ग्रास एक collection of poetry known for its free rhymes is written by, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक कलेक्शन, पोएम का कलेक्शन है जो लि-, जिसका नाम है लीव्स ऑफ ग्रास। किसने लिखा? तो वाल्ट व्हिटमैन, बहुत इंपॉर्टेंट है वाल्ट व्हिटमैन।
अगला क्वेश्चन है, the poet enjoy himself, the poet enjoys himself and sings for self. खुद से आनंद मनाते थे, खुद से गीत गाते थे, खुद के लिए गाते थे। What does the poet discard, कवि किस चीज को डिस्कार्ड, बहिष्कार करते थे? The nature's beauty. What does the poet discard? Nature's beauty. Who is the speaker in this poem, इस कविता में वक्ता कौन है? तो द पोएट हिमसेल्फ, कवि खुद है। What does the poet observe in summer, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What does the poet observe in summer? Spike of grass, spike of grass. एक बात मैं और याद दिला दूं, एक क्वेश्चन बार बार आता है कि now I am thirty seven years old is written by, तो now I am thirty seven years old जो है ये Song of Myself का ही, अ, एक वाक्य है और यह बात कहे हैं वाल्ट व्हिटमैन कहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछ-, पूछा गया है। चलिए आगे हम देखते हैं। अगला है आपका Now The Leaves Are Falling fast, अब पेड़ों से पत्ते जोरों से झड़ने लगे हैं। Who is the poet of Now The Leaves Are Falling fast? W H Auden. W H Auden. W H Auden was born in, W H Auden का जन्म कब हुआ था? 1907 में। W H Auden died in 1973, 1973 में डब्ल्यू एच ऑडेन की मृत्यु हुई थी। W H Auden won the Pulitzer Prize in the year, W H Auden को कौन सा प्राइज मिला? तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये, ये हो गया पुलित्जर पुरस्कार प्राइज, और कब मिला? तो 1948 में। डब्ल्यू एच ऑडेन को पुलित्जर प्राइज 1948 में मिला। व्हाट आर फॉलिंग फास्ट, क्या चीज, कौन ऐसी चीज जोरों से झड़ते हैं? तो लिप्स, पत्ते, लिप्स पत्ते। Who disturb the real delight of the ageing persons, तो विस्परिंग नेबर्स, माने उम्रदराज लोगों को वास्तविक खुशी से, आनंद से कौन परेशान करता है, अलग करता है? तो विस्परिंग नेबर्स, जिसको हम कहते हैं यमदूत। The prams are rolling, the prams are rolling या the prams go rolling on, ऐसा क्वेश्चन आता है, ध्यान देंगे। तो बच्चों फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे इसका अगला भाग लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।